नमस्कार आप देखरे हैं पुलिस वाला वैब नियूज और मैं हूँ आपके साथ चबी जनपत जालान को परेटरन के मानजुत्र पर लाने के लिए जलाधिकारी जालान डॉक्टर मन्नान अक्तर की पहल का जनपत दवासियों ने स्वागत किया है और सरहानिय कदम बताया है जलान टूरिज्म के नाम से जाली किया गया पूटर में जनपत के विबिन धारमिक एतिहासिक महत्व के स्थलो को समर्प इनमें एक नामचौलन नगर छेतर मेराटा सामराज के महल जिसे टाईबाई के स्थान निवास के रूप में जना जाता था और बाद में अंग्रेजों ने इस पर अपना अधिपत्य इस्थापित किया था जिसमें आजादी के बाद सापित की गई तहसील और परगना अधिकारी के कक्षों कसंचलन किया गया हलाकि अब इस समय जी नशीन और खंडर हो चुकी इमारत अपने बुलंद होने का हैसास कराती है इस इमारत के बारे में मराथा वंशज और इतिहासकार वज़े मोहन भागवत ने बताया कि सत्रवी शताबदी में ताइबाई के पता ने अपनी बेटी की याद में इस महल का निर्मान कराया था अठारावी शताबदी के शुरुवाती दिनों में जब अंग्रेजों ने आंक्रिमन किया तो ताइबाई अपने साथियों के साथ पहले रायपुर मड़या गई और फिर बाद में कुठोंद पहुंची जहां अंग्रेजों ने उने गरफतात कर ली और इलहाबाद जेल प अगन में एक पीपल का व्रक्ष है और एक शिव मंदिर है जिसके बारे में बताया जाता है कि इस शिव मंदिर में ताइबाई पूजा अक्षना करती थी जिसका 1967 में तक्कारी इंतहसिलदार अजब सिंग निचीनों उधार कराया था साथी बताया यह भी जाता है कि इस मह असमत रहने पर उन्होंने उस पर नाले को सिमेंटेट पत्रों से पटवा दिया था अच्छा और जालोन में नाना साहब द्वारा बनाए गया एक महल है ताइवाई की नाम से उसको अंग्रेजों ने किस सन में अटोबर किया होगा कुछी काईडी अंग्रेजों ने हेंड कि अग्रेजों का थाइग फिर उसके बाद ये जो तैसील वाला जी है ये ताहिबाई के निवास का था ये इला था और वो निवास था जी और मंतिर भी बहुते जालों तो